तो hello guys, this is Arun, you are watching Tech Bull. आज हम बात करने जा रहे हैं Affiliate Marketing की वेबसाइट हम कैसे बनाएंगे और उससे हम कैसे अर्न कर सकते हैं। लास्ट वीडियो में हम बात कर चुके हैं कि Affiliate Marketing होती क्या है, उससे हम कैसे अर्न कर सकते हैं, कैसे उसका अकाउंट बनाएंगे, कैसे हम लिंक जनरेट करेंगे, वो सारी चीज़ों के बारे में हम बात कर चुके कर चुके हैं। यदि आपको फिर भी उन videos का लिंक चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और यदि आप techbulls पे भी जाके videos में या प्लेलिस्ट में भी जाके आप चेक कर सकते हो तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी सारी videos की how to earn वगैरह, अमेजन अकाउंट कैसे क्रिएट करें और आसान तरीके, सारी चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। आप इस वीडियो में एंड तक आज बने रहिए, हम आपको बताएंगे कैसे पूरी एक वेबसाइट बना के हम तैयार करेंगे और हम उससे कैसे अर्न कर सकते हैं। तो that's it, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम आ जाते हैं अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पे। यदि आपको वर्डप्रेस के बारे में भी नहीं पता कि वर्डप्रेस है क्या और कैसे हम इसे यूज़ करते हैं और डोमेन कैसे परचेज करना, होस्टिंग कैसे परचेज करनी, वो सारी चीज़ें, यदि आपको इस चीज़ों में भी इशू है तो आप techbulls पे जाके एक प्लेलिस्ट बनी हुई डोमेन होस्टिंग से लेकर और वर्डप्रेस को लेके आप वहाँ पे भी जाके चेकआउट कर सकते हैं, और ऊपर आपको आई बटन में भी देखने को मिल रहा होगा, तो आप वहाँ पे से जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं। तो एक वेबसाइट को बनाने के लिए एक अच्छी सी हमें थीम की ज़रूरत होती है वर्डप्रेस के अंदर, जो कि हमने ऑलरेडी सिलेक्ट की हुई है जो थीम आपके लिए। तो आपको जस्ट क्लिक करना है अपीयरेंस के अंदर और थीम के अंदर, क्योंकि अच्छी थीम आप यदि सिलेक्ट कर लेते हो तो आपको मैनेजमेंट और मतलब कस्टमाइजेशन में ज़्यादा दिक्कत आती नहीं है। तो मैं थीम का नाम ऐड करने के लिए आप ऐड न्यू थीम पे जस्ट क्लिक करोगे, और यदि आपके पास ऑलरेडी कहीं से पड़ी हुई तो अपलोड कर सकते हो, और नहीं तो आप यहाँ से जो फ्री थीम है, आप यहाँ पे देखो आपको बहुत सारी फ्री थीम मिल जाएंगी जो कि वर्डप्रेस की अपनी प्री बिल्ड थीम है जो उन्हें फ्री में देता है वो। तो आप यहाँ पे जाके सर्च करोगे जो थीम मैं आपको बताने जा रहा हूँ Affiliate Marketing के लिए काफ़ी अच्छी थीम है। आपको जस्ट यहाँ पे क्लिक करना है। शायद I think मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ, थोड़ा सिस्टम स्लो है। तो काफ़ी अच्छी थीम है। मैं यहाँ पे थीम का नाम डालता हूँ कि यहाँ पे न्यूज़ अप थीम करके, ठीक है, ठीक है। और काफ़ी अच्छी थीम है न्यूज़ अप थीम, और इसमें आपको कुछ पेड वर्जन भी मिलेंगे इसके, कुछ और मतलब फ्री में भी हैं। जैसे देखिए ये फ्री वाले हैं, न्यू क्लिक करके, और मेनली ये वाली हैं। हम जस्ट क्लिक करेंगे इंस्टॉल पे और ये इंस्टॉल हो जाएगी। काफ़ी अच्छी थीम है। एक अच्छी थीम यदि आप सिलेक्ट करते हो तो उसके साथ आपको अच्छे डेमोज मिलेंगे, मतलब प्री बिल्ड एक वेबसाइट बन के तैयार हो जाती है अराउंड टेन टू फिफ्टीन मिनट में मैक्सिमम। देखिए अभी मैं आपके सामने ही पूरी वेबसाइट बना के तैयार करूंगा, ज़्यादा ज़्यादा पंद्रह से बीस मिनट अराउंड लगेंगे हमको। तो हम अपनी थीम को एक्टिवेट कर देते हैं, ठीक है। हमारी थीम एक्टिवेट हो चुकी है। जस्ट देखिए हमारी थीम एक्टिवेट हो गई है। तो ऊपर आपका congratulation, welcome to news up theme. तो यहाँ पे आपको देखने को स्टार्ट मिला get start with news up. हम जस्ट इस पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे हम इस पर थीम पे क्लिक करते हैं तो देखिए आपको देखने को चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। डोमो डेमो कंटेंट है, उससे पहले यहाँ पे कुछ देखने को मिल रहा है, कस्टमाइजेशन, डेमो कंटेंट और डॉक्यूमेंटेशन, गेट स्टार्ट करके और डेमो कंटेंट करके यहाँ पे है। तो आप इंस्टॉल एंड एक्टिव करेंगे एक्स्ट्रा इंपोर्ट करके, यहाँ पे एक्स्ट्रा इंपोर्ट हम जस्ट इंस्टॉल एक्टिव करेंगे। जस्ट इस पर हम जैसे क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे कुछ इंपोर्टर हैं जो कि आपको डेमो को इंपोर्ट करने में हेल्प करेगा। तो जहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा एनसार इंपोर्टर करके, ये ऑटोमेटिक जो भी प्लगइन्स होते हैं या जो भी चीज़ें रिक्वायरमेंट होती हैं उन्हें ऑटोमेटिक ये इंस्टॉल कर लेते हैं, ठीक है। आप जस्ट इस पर क्लिक करके देखते हैं डेमो कंटेंट, ठीक है। और तो देखिए यहाँ पे ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं। तो first all install active Ansar demo import plugin, after active the plugin then visit demo Ansar importer and इस पर तो आप जस्ट इस पर हम क्लिक करते हैं, देखते हैं कि ये मतलब कि इंस्टॉल हुआ है या नहीं हुआ, और जाके आप चेक भी कर सकते हो अपने। देखिए इंस्टॉल हो चुका है, आपकी थीम्स के अंदर आ चुका है आंसर डेमो इंपोर्टर करके। और यदि आपको वैसे भी देखना हो तो आप अपीयरेंस पे जाके, यदि मैं यहाँ पे भी देखता हूँ तो आपको यहाँ पे जाके अपीयरेंस में अंदर आंसर डेमो इंपोर्टर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, पर यहाँ पे ऑटोमेटिक खुल चुका है, ठीक है। तो देखिए ये इंपोर्ट है इसके कुछ मतलब कि यहाँ से आप प्री बिल्ड मतलब कि फूड से रिलेटेड जो हमारी थीम हमने जो डाली है न्यूज़ करके, तो उसमें बहुत सारे मतलब कि डेमोज हैं। देखिए आपको डेमोज मिल रहे हैं बहुत सारे, और कुछ प्रीमियम है, कुछ पेड है। जैसे यहाँ पे बाय नाउ करके आ रहा है, देखिए यहाँ पे बाय नाउ है, यहाँ पे बाय नाउ है, ठीक है। तो ये बाय नाउ करके काफ़ी है। देखिए ये फ्री में है तो आप इसे इंपोर्ट कर सकते हो। जैसे फूड को लेके भी है इसमें, और फ्री वाले पे जस्ट क्लिक करते हो, मैगजीन है, न्यूज़पेपर है, आरटीएल है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड है थीम, काफ़ी थीम अच्छी अच्छी। तो हम ऑल पे कर लो या फ्री पे कर लो, हमारे फ्री पे जो हमारी न्यूज़ लाइट है, जस्ट हमको क्लिक करना है इंपोर्ट पे, और उसके बाद इसका एक वार्निंग कंफर्मेशन है, आप कंफर्म कर सकते हो उसे, और ये इंपोर्ट होना स्टार्ट हो चुका है। वो आपके डिपेंड करता है इंटरनेट स्पीड के ऊपर कि आपके इंटरनेट की स्पीड क्या है। तो ये अराउंड वन से two minute maximum three minute लेगा, और यदि इंटरनेट स्पीड आपकी अच्छी है तो जल्दी इंपोर्ट हो जाएगा। जैसे इंपोर्ट होता हम आगे प्रोसीड करेंगे। तो मैं इसे थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ, उसके बाद हम आगे प्रोसीड करेंगे। तो देखिए हमारे थीम ना इंस्टॉल हो चुकी है और लाइव प्रीव्यू के लिए ऑप्शन आ रहा है आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। जस्ट क्लिक करके आप राइट क्लिक करके न्यू टैब में ओपन करके देख सकते हो। तो देखिए मेरा डोमेन जो था ए के लाकर विवेक लॉजिस्टिक डॉट कॉम, इस पर पूरी वेबसाइट बन के तैयार हो चुकी है। देखिए देखिए पूरी वेबसाइट एकदम बिल्कुल बन के तैयार हो गई। देखिए प्रोफेशनली लुक आ रहा है वेबसाइट का, ठीक है। कुछ चीज़ें हैं थोड़ी कस्टमाइजेशन करनी पड़ेंगी, उसमें कोई इशू नहीं है। तो देखिए अराउंड आपको फाइव से सिक्स मिनट मैक्सिमम लगी है एक पूरी वेबसाइट तैयार करने में। और मैं थोड़े आपको इसमें कस्टमाइजेशन बताऊंगा क्या चीज़ें कैसे करनी है, और आप वीडियो में एंड में आपको ये भी बताऊंगा मैं कि आप कौन सा प्लगइन यूज़ करके और मोनेटाइजेशन का मतलब मोनेटाइजेशन भी कर सकते हो, और दूसरा मतलब Affiliate Marketing के लिंक कैसे लगाओगे, कैसे मनी अर्न कर सकते हो, वो सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। आप वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो देखिए हम बात करते हैं सबसे पहले कस्टमाइजेशन को लेकर हम बात करते हैं, थोड़ा सा हम डिज़ाइन चेंज कर लेते हैं, जैसे लोगो वगैरह ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है कस्टमाइजेशन का, आप जस्ट इस पर राइट क्लिक करके न्यू टैब में भी ओपन कर सकते हो और यहीं पे क्लिक करके इसे एडिट कर सकते हो। देखिए काफ़ी अच्छा लुक है, आपको पेजेस बन के आ गए। देखिए मैं आपको कुछ कस्टमाइजेशन बता देता हूँ पहले।
तो देखिए सबसे पहले हम एक बार मेन्यू को देख लेते हैं, जैसे न्यूज़ अप वगैरह ही करके आ रहा है तो हम चलते हैं मेन्यूज़ में, ठीक है। सबसे पहले और प्राइमरी मेन्यू हमारे पास है। देखिए जो आपको लगाना है, हटाना है, कॉन्टैक्ट है, वो सारे आगे पीछे आपको बस ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। देखिए मेरे को फॉर एग्जांपल ये मेन मेन्यू में लेके आना तो आपको यहाँ पर ड्रैग करना है बस आगे की तरफ, ठीक है। और ये ऑटोमेटिक अभी नहीं आ रहा है शायद, चलो कोई नहीं, ये ऐसे आ जाता है, कुछ एरर आ रहा होगा उस वजह से आपको देखने को मिल रहा होगा। मैं और करके दिखाता हूँ। जैसे ऊपर नीचे आपको करना है तो कॉन्टैक्ट आपको ऊपर लेके जाना है, जैसे यहाँ पे लगाना है आपको तो यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट को लगा सकते हो, ठीक है। और जैसे सब मेन्यू में लेके आना है आपको कॉन्टैक्ट, जो मैं आपको बता रहा जैसे कोई मेन मेन्यू में नहीं आ पा रहा है तो उस वजह से आप इसे लेके आ सकते हो। जैसे देखो मैं इसे थोड़ा सा इधर की तरफ लेके आता हूँ तो देखिए हेल्थ के अंदर ये मेन मेन्यू में आ गया, देखो कॉन्टैक्ट यहाँ पे। तो वही चीज़ मैं आपको ऊपर बता रहा था, शायद किसी वजह से हो नहीं रहा था, मैं एक बार दोबारा करके देख लेता हूँ वहाँ पे तो हो जाता, उसमें कोई इशू है नहीं। जैसे मैं इसे मेन मेन्यू में लेके आता हूँ तो देखिए हो जाना चाहिए। देखिए मेन मेन्यू में आ चुका है। देखिए न्यूज़ के बाद आपको इकोनॉमी मिल रहा है, देखो मेन मेन्यू में। इसे मैं सब मेन्यू में डाल देता हूँ। और ये देखो जो भी मेन्यू आपको बनाना है वो एडिट करके आप डाल सकते हो, नाम भी चेंज कर सकते हो कैटेगरी में जाके, कैटेगरी कैसे बनेंगी वो सारी चीज़ मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो ये तो होगी मेन्यू की बात, हम इसे बैक कर देते हैं मेन्यू के यहाँ से, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं हमारे लोगों की बात की, हमारा जो मेन बात होती है कि हमारे साइट आइडेंटिटी में जाएंगे हम, ठीक है। देखिए रिमूव या चेंज लोगो कर सकते हो आप, जो यहाँ पे है, जो आपके पास अच्छा सा लोगो है यहाँ पे चेंज करके। ये तो होती है एक मीडिया लाइब्रेरी जो कि ऑलरेडी अपलोडेड वीडियोज़ हैं, आप अपने भी फ़ोटो या वीडियोज़ जो भी है आप यहाँ से अपलोड कर सकते हो। और जो भी साइज़ वगैरह यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा आप मीडिया लाइब्रेरी में जाके यहाँ से अपलोड कर सकते हो, जो भी लोगो है, डिज़ाइन है। मैं अभी फ़िलहाल के लिए क्रॉस कर देता हूँ, इसे ही रहने देता हूँ। और ये आपका टैगलाइन है, ये साइट है जो आपको यहाँ पे यहाँ पे जो दिखाई देता है, जैसे यहाँ पे न्यूज़ अप करके लिखा रहा है, तो यहाँ पे आप न्यूज़ अप की जगह जो भी आपका नाम है वेबसाइट को वो डाल सकते हो। और दूसरा यहाँ पे ये टैगलाइन होती है जस्ट now WordPress अदर करके, आप यहाँ से इसे भी चेंज कर सकते हो जो भी आपकी टैगलाइन है। और उसके बाद इसे ये टाइटल का साइज़ वगैरह है, छोटी छोटी चीज़ें आपको देखने में आराम से समझ में आ जाएंगी। ये फेविकॉन बोलते हैं इसे, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, जैसे कि आपको यहाँ पे यूट्यूब का ये लोगो दिखाई दे रहा होगा या न्यूज़ का यहाँ पे ये लोगो दिखाई दे रहा होगा, या जो भी वेबसाइट आपने ओपन की है तो यहाँ पे कॉर्नर में आपको फेविकॉन दिखाई देता है, आप वो भी यहाँ से जाके चेंज कर सकते हो और उसके बाद इसे पब्लिश कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें भी आप आराम से इसे कर सकते हो। ये सारी कस्टमाइजेशन है, होम पेज की सेटिंग्स है और एडिशनल सीएसएस है, होम सेटिंग्स है, काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं जो यहाँ से आप एडिट कर सकते हो। उसके बाद आपको कोई सेक्शन हटाना है, डिलीट करना है, फॉर एग्जांपल देखो मैं थोड़ा सा इसे सही कर देता हूँ, थोड़ा डिज़ाइन देखने में अच्छा लगेगा। मैं कैटेगरी को रहने देता हूँ, इकोनॉमी ये भी चीज़ रहने देता हूँ। थोड़ी वेबसाइट थोड़ी लंबी हो रही है तो मैं ऐसे करता हूँ, ये वाला सेक्शन डिलीट कर देता हूँ यहाँ पे जाके, ठीक है, तो आराम से आप डिलीट भी कर सकते हैं, रिमूव भी कर सकते हैं। कोई सेक्शन आपको रिमूव करना, देखिए मैंने वो रिमूव कर दिया। ठीक है, अनकैटेगराइज को भी हम इसको रहने देते हैं, लेटेस्ट न्यूज़ है, अनकैटेगराइज है, तो इसे भी मैं फ़िलहाल के लिए रिमूव कर देता हूँ यहाँ से। देखिए और थोड़ा सा डिज़ाइन अच्छा देखने को लग रहा है, और मैं ये भी रिमूव कर देता हूँ। कैटेगरी वगैरह जो आपको लगाना होगा हम बाद में इन्हें रिमूव कर लेंगे। जस्ट आपको जो आइकन दिखाई दे रहा है उस पर जस्ट क्लिक करना है आपको, और क्लिक करने के बाद आपको जैसे इस पर मैंने क्लिक किया और क्लिक करने के बाद यहाँ पे रिमूव करने का ऑप्शन आएगा और यहाँ से वो रिमूव हो जाएगा। देखिए अब थोड़ी सी अच्छी लग रही है और मैं इसे पब्लिश कर देता हूँ और वेबसाइट को आपको एक बार रिफ्रेश करा के दिखा देता हूँ कि वेबसाइट आपको देखने में कैसी लग रही है। ठीक है, मैं यहाँ पे आपको वेबसाइट को यहाँ पे थोड़ा सा रिफ्रेश कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे देखिए थोड़ा सा और अच्छा लुक है, देखने को मिल रहा है आपको। चीज़ें थोड़ी सी पहले ब्लैंक थी, थोड़ी ज़्यादा थी और रखी थी, वो सारी चीज़ें यहाँ पे सारी आर्टिकल हैं जो आपको दिखाई दे रहे होंगे वो ऑटोमेटिक डेमो के साथ आए हैं, वो आप हटा भी सकते हो। वो सारी चीज़ें मैं बताता हूँ। उसके लिए आपको वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पे जाना होगा। तो उसके लिए क्या करना होगा, न्यूज़ आपके जो आपकी वेबसाइट के नाम है उसके ऊपर डैशबोर्ड है, आपको जस्ट इस पर क्लिक करना, ओपन विद न्यू टैब कर दो या उसी पे वहीं पे कर सकते हो, तो वो वहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा। देखिए आप ये आ चुका है। ठीक है, यहाँ पे कुछ है नहीं आपको देखने के लिए। तो आपको करना क्या है, देखिए आपको सबसे पहले पोस्ट, ठीक है, कि आपकी ऑल पोस्ट कितनी है। देखिए मैं सबसे पहले आपको पोस्ट बनाना सिखा देता हूँ, ठीक है, या सबसे पहले मैं आपको पेजेस बनाने सिखा देता हूँ। देखिए मैं अपनी वेबसाइट यहाँ पे खुली हुई है, वेबसाइट को हम यहाँ पे ले आते हैं। ठीक है, देखिए जो हमारे आपको मेन्यू में यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे ये सारे पेजेस हैं कॉन्टैक्ट का। जस्ट जैसे हम क्लिक करते हैं कॉन्टैक्ट वाले पेज पे तो देखिए यहाँ कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन लगा हुआ, जो भी चीज़ें देखिए अब यहाँ पे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है फिलहाल। तो कॉन्टैक्ट फॉर्म सेवन है, जो आप प्लगइन है वो इंस्टॉल कर सकते हो और यहाँ पे आके एडिट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट से रिलेटेड डिटेल है वो सारी चीज़ें कि आपको लोग कैसे कॉन्टैक्ट करें वो सारी चीज़ें। और जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर अबाउट अस का पेज नहीं है तो हम क्या करते हैं, एक अबाउट अस का पेज बना लेते हैं और उसे मेन्यू में ऐड करके भी दिखा देते हैं ताकि आपको और सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए। उसके लिए हम क्या करते हैं, अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड पे जाते हैं और यहाँ पे पेजेस आपको देखने को मिल जाएंगे, ऑल पेजेस। आप यहाँ पे जस्ट क्लिक करके देख सकते हो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे ऑल पेजेस। यहाँ पे सारे पेजेस हैं। आपको एक न्यू पेज ऐड करना है, मैं डाल देता हूँ यहाँ पे अबाउट अस। ठीक है, अबाउट अस वाला पेज जिसमें आप अपनी वेबसाइट के बारे में क्या काम करते हो, कैसे, वो सारी चीज़ें। देखिए पेज खुल के आ चुका है, यहाँ पे मैं टाइटल डाल देता हूँ अबाउट अबाउट अस करके। ठीक है, और उसके बाद जो भी टेक्स्ट है, टेक्स्ट वगैरह है, फॉर एग्जांपल मैं कुछ डेमो टेक्स्ट उठा लेता हूँ यहाँ पे, ऐसे ही सर्च मार के डेमो टेक्स्ट करके। ठीक है, मैं ऐसे ही डेमो टेक्स्ट करके मैं डाल देता हूँ, कोई नहीं। यहाँ पे थोड़ा सा लोरेम इस्म का टेक्स्ट आ जाएगा। मैं इस टेक्स्ट को यहाँ से कॉपी करके और अपने उसमें पेस्ट कर लूँगा, उसमें कोई इशू नहीं है। फॉर एग्जांपल के लिए और कुछ नहीं है। यहाँ पे मैं और थोड़ा सा यहाँ से इतना मैंने कॉपी कर लिया। ठीक है, उसके बाद मैं अपने पेज पे आ जाता हूँ, ऐड न्यू पेज पे, और जस्ट यहाँ पे क्लिक करके पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो देखिए ये थोड़ा सा कंटेंट थोड़ा ऐसे आ चुका है, हेडिंग सब हेडिंग वगैरह। फॉर एग्जांपल आपको अपने पेज में कोई भी कहीं पे भी इमेज वगैरह ऐड करनी है कहीं बीच में, तो जस्ट आपको क्लिक करना है। फॉर एग्जांपल नीचे करना है यहाँ पे, तो आप जस्ट इस पर क्लिक करना है। देखिए ये आ गया, तो यहाँ पे क्लिक करके और नीचे की तरफ ऑप्शन आएगा या ऐड पे यहाँ से क्लिक कर लो, ऐड ब्लॉक करके जो भी है। तो जैसे आप जस्ट इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखिए पैराग्राफ है, इमेज है और टेबल है, लिस्ट, कोई भी चीज़ ऐड करनी है तो जस्ट आप क्लिक करोगे तो इमेज पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे अपलोड इमेज आएगा कि एक नई इमेज मीडिया लाइब्रेरी से या कोई आपके पास यूआरएल है इमेज का वो इंसर्ट कर सकते हो। तो मैं अपलोड कर लेता हूँ मीडिया लाइब्रेरी से, कोई सिंपल से एक इमेज उठा लेता हूँ, ठीक है। मैं ये इमेज लगा देता हूँ और इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो देखिए ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं आपके पेज में, पेज आपका बन के तैयार हो चुका है और नीचे आपको कुछ करना नहीं है और उसके बाद उसे पब्लिश कर देंगे हम, ठीक है। यहाँ पे जस्ट क्लिक करके आपका पेज पब्लिश हो चुका है, ठीक है। उसके बाद करना क्या, व्यू करके आप अपने पेज को देख सकते हो जस्ट क्लिक करके। और यहाँ पे आपने देखो अबाउट अस का सेक्शन बन चुका है और ये आपका कंटेंट है, वह जो भी सारी चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल चुका है कि आपका पेज बन के तैयार हो गया। अब बात आती है कि देखो ऊपर मेन्यू में अबाउट अस का सेक्शन है ही नहीं, अबाउट अस है ही नहीं, तो ऐड कैसे करना है। तो आपको वर्डप्रेस के वापस डैशबोर्ड पे जाएंगे, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा प्लगइन्स और अपीयरेंस में मेन्यू, ठीक है। जस्ट मेन्यू पे आप क्लिक करके न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ मैं और इसे यहाँ पे ऑलरेडी कुछ टाइम के लिए बंद कर देता हूँ इस पेज को और अबाउट अस वाले सेक्शन को बंद कर देता हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपको मेन्यू देखने को मिल रहा होगा, तो यहाँ पे आप अपने मेन्यू का कस्टमाइजेशन कर सकते हो। कुछ चीज़ें आपको हटानी है, छोटा मेन्यू करना है तो आप यहाँ से रिमूव कर सकते हो। कोई कैटेगरी एक्स्ट्रा बनानी है वो भी बना सकते हैं। यहाँ से मैं एक दो कैटेगरी रिमूव कर देता हूँ और न्यूज़ करके और अबाउट अस को ऐड करने के लिए जस्ट आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा, जो हमारा पेज बन चुका है, और ऐड टू मेन्यू करना होगा। तो देखिए वो सबसे नीचे आकर देखने को मिलेगा। मैं इसे ऊपर कर देता हूँ, ठीक है, न्यूज़ अप के बाद कर देता हूँ यहाँ पे सब मेन्यू में, और ठीक है, और अबाउट अस को नीचे, कॉन्टैक्ट्स को कॉन्टैक्ट को नीचे रहने देता हूँ और सेव मेन्यू कर देता हूँ, ठीक है। और मैं आपको देखिए रिफ्रेश करके दिखा दूंगा, वो आपकी वेबसाइट में आ चुका होगा मेन्यू में। देखिए मैं इसे रिफ्रेश कर देता हूँ कॉन्टैक्ट वाले पेज को या मेन पेज पर देखिए, या मैं मेन पेज पे आ जाता हूँ यहाँ से। तो देखिए न्यूज़ अप, अबाउट अस, देखिए ये तो होगी मेन्यू की बात, वो सारी चीज़ें आप एडिट कर लोगे, बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, आराम से आप कस्टमाइज़ कर लोगे। उसके बाद बात करते हैं हम पोस्ट की, जो हमारी दूसरी बात है। तो कैसे हम पोस्ट बनाएंगे, तो पोस्ट के लिए आपको जस्ट क्लिक करना। देखिए यहाँ पे सारी पोस्ट हैं, ऑल पोस्ट जो कि ऑलरेडी इसमें पड़ी हुई हैं पहले से ही, ठीक है। ये सारी पोस्ट हैं जो ऑलरेडी इसमें पड़ी हुई हैं, आप इन्हें डिलीट भी कर सकते हैं, इसमें कुछ कस्टमाइजेशन कर सकते हो और कैटेगरी वगैरह हैं, वो सारी चीज़ें हैं। और मैं एक नई पोस्ट ऐड करना चाह रहा हूँ, ठीक है, कि मैं आपको एक पोस्ट कैसे ऐड करनी है वो दिखा देता हूँ। तो उसके लिए आपको जस्ट कुछ करना नहीं है, आपको ऐड न्यू पे क्लिक करना, जस्ट जैसे मैं करता हूँ ऐड न्यू न्यू पोस्ट, ठीक है।
तो देखिए मैं वही पोस्ट है, पोस्ट का कोई टाइटल मैं टेक्स्ट उठा लेता हूँ यहाँ से कि पोस्ट का एक टाइटल होना चाहिए, अच्छा सा कोई टाइटल। मैं यही फॉर एग्जांपल लोरेम इसमें मैं उठा लेता हूँ, वो आप जो आपको अच्छा लगे वो उठा सकते हो। ऐड न्यू पोस्ट में यहाँ पे मैं कॉपी कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद टेक्स्ट है, मतलब कि आपका जो पोस्ट है उसमें आपको कुछ टेक्स्ट लगाना है, इमेजेस लगानी है, तो आप वो लगा सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं फ़िलहाल एक टेक्स्ट उठा लेता हूँ, ये दो तीन हेडिंग यहाँ तक ही उठा लेता हूँ। कॉपी किया मैंने और यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया, ठीक है। ठीक है, ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं। अब देखिए ये तो मैंने यहाँ पे लगा दिया है। उसके बाद बात आती है कि मेरे को इमेज लगानी है, वो मैं आपको लास्ट में बता चुका हूँ, ठीक है। और फॉर एग्जांपल इसमें ऐसे जस्ट क्लिक करना है और ठीक है, यहाँ यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे होता है ये लिंक वाला, ठीक है। जस्ट आपको जैसे कुछ क्लिक करके इंसर्ट यूआरएल करके आप टेक्स्ट लगा सकते हो कि कोई लिंक लगाना है, वो मैं अभी बताऊंगा। इससे पहले एक इमेज लगा देता हूँ अच्छी सी मैं पहले, ठीक है। इमेज लगा के यहाँ पे मैं इमेज लगानी मैं आपको बता चुका हूँ, मैं ये वाली इमेज लगा देता हूँ। और देखिए ये तो होगी कि मेरे पास एक, अब बात आती है कि जैसे आप पोस्ट डालोगे, पोस्ट डालने के बाद आपको Affiliate Marketing के जो लिंक्स हैं वो कैसे लगाने हैं, इमेजेस कैसे लगानी है, कि आप कैसे अर्न कर सकते हो, ठीक है। पोस्ट में डालोगे ये सारी चीज़ें कि ताकि लोग आएँ, क्लिक करें, आपको रेवेन्यू जनरेट हो वहाँ से, और कैसे कर सकते हो। लिंक लगाने के लिए देखिए और सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ कि कैसे आपके पास रिवेन्यू आएगा और कितना रिवेन्यू आपको मिलेगा। केवल आज मैं बता रहा था कि वेबसाइट कैसे बनानी है और लिंक कैसे आपको लगाने हैं। तो कुछ लोगों को समझ में नहीं आ रही होंगी चीज़ें कि सर बीच में क्या लिंक बोलने लगे, Affiliate Marketing बोलने लगे। जिन्होंने ऑलरेडी मेरी पहले से वीडियो देखी होंगी उनको चीज़ें अच्छे से समझ में आ रही होंगी कि वेबसाइट का फ़ायदा क्या है और कैसे हमें लिंक लगाने। देखिए मैं ऑलरेडी Affiliate Marketing का लिंक मतलब अकाउंट बना चुका हूँ। तो देखिए मेरा अकाउंट बन चुका है यहाँ पे। तो जैसे मैं यहाँ से कोई प्रोडक्ट उठा लेता हूँ, प्रोडक्ट का मैंने जैसे वॉच है वो वॉच का थोड़ी ऐड कर रहा हूँ, तो मैं वहाँ पे एक इमेज लगा देता हूँ वॉच की, या मैं इसका जैसे इस वॉच का मेरे को ये वाली वॉच का लिंक चाहिए कि इस वाली लो वॉच का मेरे को लिंक चाहिए, तो लिंक मैंने सारी चीज़ें जनरेट करनी बता दिया हूँ। तो गेट लिंक पे जस्ट आप क्लिक करोगे, ठीक है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे लिंक आ जाएगा। थोड़ा नेट स्लो उस वजह से थोड़ा इशू हो रहा है, तो जस्ट आप जैसे इस पर लिंक गेट लिंक पे टेक्स्ट, ठीक है, यहाँ से मैं लिंक को कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, कंट्रोल सी, मैंने लिंक कॉपी कर लिया। मैं वेबसाइट पे वापस आ जाता हूँ। तो देखिए यहाँ पे तो आपने जैसे ये वॉच है यहाँ पे, और उसके बाद नीचे कुछ कैप्शन ऐड करना चाह रहे हो या कोई लिंक लगाना चाह रहे हो। देखो लिंक के लिए आपको यहाँ पे जस्ट आइकन आ रहा है, इंसर्ट your URL, ठीक है, ओपन विद न्यू टैब, या अमेजन का लिंक है वो यहाँ पे आ चुका है। ओपन विद न्यू टैब पे इस पर क्लिक कर देता हूँ मैं और इसे ऐड कर देता हूँ, ठीक है। वो सॉरी ऐड नहीं हुआ अभी, मैं दोबारा ऐड कर देता हूँ उसे।
ठीक है, ओपन विद ये वाला यूआरएल है, ठीक है। देखिए तो यहाँ पे वो यूआरएल आ चुका है, आप अच्छे से कुछ लिख सकते हो, ऊपर इमेज लगा सकते हो, ठीक है, कि कोई यहाँ से जस्ट इस पर क्लिक करेगा, न्यू टैब में ओपन होगा, वो वेबसाइट पे जाके खुल जाएगा। मैं इसे फॉर, ये तो हमारी पोस्ट तैयार हो चुकी है, एक छोटा सा एग्जांपल दिया मैंने, ठीक है। अभी और चीज़ें भी बताने वाला हूँ मैं आपको, वीडियो में बने रहिए अभी। तो देखिए यहाँ पे हो चुका है, उसके बाद आपको पोस्ट में आना है, ठीक है। यहाँ पे कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी कि आपको किस कैटेगरी में पोस्ट को ऐड करना है, कि बिजनेस रिलेटेड है, न्यूज़ न्यूज़ से रिलेटेड पोस्ट है आपकी, स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, या जो भी साइंस रिलेटेड है। फिर मैं बिजनेस रिलेटेड में ऐड कर देता हूँ इसे। और नीचे स्क्रॉल करते हैं, फीचर्ड इमेज जो मेन चीज़ होती है जो कि आपको दिखाई देगी, जैसे आप पोस्ट को खोलते हो या ना भी खोलते हो तो सामने की इमेज दिखाई देगी। यदि मैं वेबसाइट को ओपन करता हूँ, यदि वेबसाइट ऑलरेडी ओपन होगी कहीं पे तो मैं अभी दिखाता हूँ आपको, ठीक है। मैं यहाँ पे इसे क्रॉस कर देता हूँ। देखिए चीज़ अच्छे से बताऊँगा आपको मैं, दो मिनट रुकिए। तो मैं यहाँ पे एक बार वेबसाइट को ओपन कर लेता हूँ। देखिए तो देखिए जो आपको ये इमेज दिखाई दे रही है सामने, ये ये होती है फीचर्ड इमेज, जो कि पोस्ट को ओपन करने से पहले आपको इमेज दिखाई दे रही है। जैसे ये इमेज, ये फीचर फीचर्ड इमेज बोले बोली जाती है। तो आपको क्या करना है, एक अच्छी सी फीचर्ड इमेज सिलेक्ट कर लेंगे हम यहाँ से, और ये कर लेता हूँ वॉच वाली है तो मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसे सेव कर देता हूँ। और उसके बाद ये सारी चीज़ें हैं, टैग्स वगैरह हैं, आप यहाँ पे टैग डाल सकते हो। आपको मतलब कि कुछ आपकी पोस्ट को सर्च करने में आपकी मदद करता है कि आपको कोई सर्च मार रहा बेस्ट वॉच बाय सेलिंग, और जो भी कीवर्ड आप डालोगे यहाँ पे वो आप डाल सकते हो। और उसके बाद इसे हम पोस्ट को पब्लिश कर देते हैं। तो देखिए आपकी पोस्ट पब्लिक हो चुकी है, आप व्यू कर सकते हो पोस्ट को। जस्ट इस पर जैसे ही क्लिक करते हो तो आपकी पोस्ट यहाँ पे आ चुकी है। देखिए आपकी पोस्ट बन चुकी है। और देखिए आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हो तो यहाँ पे फीचर्ड इमेज आ रही है और वो फीचर्ड इमेज थी। और देखिए यहाँ पे यूआरएल आ रहा है, जैसे इस पर आप क्लिक करोगे तो देखिए आपको अमेजन की वेबसाइट पे पहुंच जाएगा और वही एग्जैक्ट वही वाली वॉच पे आप बैठ जाओगे। वो न्यू टैब में मैंने ओपन नहीं किया था, वो क्लिक करना भूल गया था मैं, तो न्यू टैब में भी ओपन होती है ऑटोमेटिक। तो देखिए इसमें किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आप मतलब कि एक स्पॉन्सर वीडियो है या आप एफिलिएट लिंक है, कुछ भी है। ये तो हो गया लिंक की बात कि आपको इमेज के साथ ऐड करनी है कि लगाई लगे ही नहीं कि एक आपने लिंक लगाया, आपको देखने को लोगों को लगे कि एक प्रोडक्ट है अच्छा हम बाय कर सकते हैं यहाँ पे देखने में कि इमेज वगैरह, वो सारी चीज़ें भी मैं बताऊँगा। तो ये तो हो गई ये सारी चीज़ें। अब मैं फ़िलहाल के लिए बैक करता हूँ, एक दो छोटी चीज़ें और बता देता हूँ आपको। तो देखिए यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा आपको एक तो कि जिसने कि यहाँ पे ये पोस्ट बनाई है तो यहाँ पे बाई एडमिन लिखा रहा है, ठीक है, यहाँ पे डेट आ रही है और यहाँ पे कुछ आइकन आ रहा है जिसने लिखी है। क्योंकि एक वेबसाइट में दो से तीन ऑथर होते हैं, वो अपनी पोस्ट आर्टिकल डालते रहते हैं।
तो किसने डाली है, कैसे डाली है, बंदे का क्या नाम है, ऑथर का क्या नाम है, वो चीज़ के लिए भी मैं एक छोटी सी चीज़ें बता देता हूँ। ये मेरे को एकदम याद आ गया था तो मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए आपको जस्ट क्लिक करना है वर्डप्रेस के टूल पे, आपको आ जाना है यूज़र्स के अंदर और ऑल यूज़र कर लेते हैं। आप कितने भी यूज़र बना सकते हो जो लॉगिन करके आपकी वेबसाइट पे। तो देखिए एक सिंपल सा पहले एक मतलब कि एडमिन बना हुआ है, आप जस्ट इस पर एडिट करोगे, ठीक है। एडिट करने के बाद देखिए यहाँ पे कुछ कलर वगैरह, डिज़ाइन, और यहाँ पे निक नेम आ रखा है, यहाँ पे फर्स्ट नेम वगैरह है, निक नेम है, लास्ट नेम है। मैं कुछ भी डाल देता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं अपना नाम ही डाल देता हूँ अरुण, ठीक है, और नीचे यहाँ पे कुमार कर देता हूँ, ठीक है, और एडमिन की जगह निक नेम में अरुण कुमार कर देता हूँ मैं यहाँ पे। और देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा फिर, तो आप यहाँ पे अरुण कुमार कर दीजिए। और यहाँ पे मेल आईडी है, और देखिए यहाँ पे वो आई आइकन भी चेंज कर सकते हो, जस्ट इस पर क्लिक करके इनके वेबसाइट पे जाके आप अपना भी लगा सकते हो और इसे अपडेट कर देते हैं। तो देखिए अब जितनी भी पोस्ट खुलेंगी उसमें जो भी ऑथर राइट करेगा और जो भी लॉगिन करके उससे करेगा तो उसका नाम आएगा, डेट आएगा, किस टाइम पे उसने वो पोस्ट लिखी है, वो सारी चीज़ें आएंगी उसमें। तो देखिए मैं रिफ्रेश कर देता हूँ, तो देखिए भाई अरुण कुमार जैन 21 22 करके, ठीक है। ये काफ़ी अच्छी छोटी छोटी चीज़ें हैं, आपको जो चीज़ें देखने को मिल रही हैं तो आप वो कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया कि अब तक तो मैंने लिंक के साथ बताया कि यहाँ पे जस्ट जैसे क्लिक करोगे लिंक है इस पर, जैसे आप क्लिक करते हो तो अमेजन की वेबसाइट पे, तो ये थोड़ा सा अच्छा नहीं लगेगा देखने के लिए, पर आपको थोड़ा सा पेड की तरफ जाना होगा। आपको एक वर्डप्रेस का प्लगइन पे का मतलब परचेज करना पड़ेगा। काफ़ी अच्छा प्लगइन है जो आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ, ये है ए ए डब्ल्यू पी, ठीक है। काफ़ी अच्छा प्लगइन है, आपको इसमें डेमो मिलेंगे। देखिए मैं यदि आपको बैक करता हूँ इसे, तो इसमें देखो मैं पहले बैक कर लेता हूँ, तो देखिए गेट स्टार्ट करके आ रहा है, तो आप यहाँ पे पे करना होगा कुछ, इसमें डॉलर वगैरह का होता है, कितने डॉलर का है वो आप देख लेना वेबसाइट को, और इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप यहाँ से जाके चेक कर सकते हो। और जैसे लाइव डेमो को देखिए, तो देखिए डेमो आ चुके हैं। अब देखो इसका फ़ायदा क्या होगा जब आप इस प्लगइन को इंस्टॉल कर लोगे, तो जैसे मैंने आपको यहाँ पे लिंक दिखाई दे रहा है, आपको ये लिंक नहीं दिखाई देगा। आप बाई चांस प्रोडक्ट लगा रहे हो, एफिलिएट प्रोडक्ट लगा रहे हो, आपके यहाँ से परचेज करें और लोगों को पता भी नहीं चलेगा कि एफिलिएट प्रोडक्ट है। हम यहाँ पे अब देखो लिंक पे जल्दी से कोई क्लिक नहीं करेगा, पर कुछ चीज़ें आपको सामने दिखाई देंगे तो जस्ट आप क्लिक कर सकते हो। तो जब आप इसको प्लगइन को इंस्टॉल करोगे तो आपको यहाँ पर बहुत सारे डेमो ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। तो जैसे मैंने लिंक लगाया, वहाँ पर लिंक लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो देखिए जिस डेमो विजिट्स हैं, मतलब कि आपका प्रोडक्ट ऐसे करके कुछ आएगा, वहाँ पे लिंक नहीं दिखाई देगा, सीधा बाय now का बटन आएगा, आपको डिस्क्रिप्शन दिखाई देगा, ये सारी चीज़ें होंगी। देखिए जैसे मैंने ये पोस्ट खोल रखी है, तो देखिए साइड में जो विजिट्स आ रहे हैं, जैसे रिसेंट पोस्ट है, आर्चिव्स हैं या कैटेगरी हैं या टैग्स हैं, वो सारी चीज़ें। तो आप जैसे यहाँ पे देख के साइड में ये एग्जैक्ट ऐसे डेमो विजिट्स लगा सकते हो, ये स्मॉल विजिट्स हैं, देखिए यहाँ पे ऐसे आप लगा सकते हो अपनी वेबसाइट में इस मतलब कि प्लगइन के थ्रू। तो ऐसे देखने में नहीं लगेगा कि आपको लिंक लगाना है। देखिए कंपैरिजन टेबल भी लगा सकते हो कि आपको कोई प्रोडक्ट है कि बेस्ट चॉइस है, जैसे कि यहाँ पे ऑटोमेटिक कंपैरिजन है, किसमें क्या चीज़ मिल रही है, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। देखिए यहाँ पे मतलब कि उसका डिस्क्रिप्शन भी आ जाएगा, सिंगल है मल्टीपल प्रोडक्ट बॉक्स। देखिए बाय नाउ का बटन आएगा, बंदा डायरेक्ट जाएगा और क्लिक कर लेगा। आपकी वेबसाइट पे एग्जैक्ट यही चीज़ ऐसे दिखाई देगी, ठीक है। जो अच्छा लग रहा है ऊपर आप थोड़ा सा हेडिंग डाल सकते हैं कि अच्छा प्रोडक्ट है आप बाय कर सकते हैं, बाय नाउ करके, और रिसेंट में हॉट प्रोडक्ट आप परचेज कर सकते हो, वो सारी चीज़ डाल सकते हो कि कस्टमर को थोड़ा अच्छा लगे कि वो बाय कर ले वहाँ से, तो वो आपको बेनिफिट मिलेगा उसका। तो आप प्लगइन का यूज़ करके बहुत सारी चीज़ें लगा सकते हो। देखिए बहुत अच्छा, जैसे किसी को टीवी चाहिए तो देखिए कुछ डिस्क्रिप्शन है, देखने में अच्छा लग रहा है। जैसे मैंने यहाँ पे लिंक लगाया था तो फ्री वाली चीज़ होगी, आपने लिंक लगा दिया, जस्ट इस पर क्लिक करके वेबसाइट पे पहुँच जाएंगे। यदि आप मतलब पेड प्लगइन प्लगइन का यूज़ करोगे तो आपको ऐसा कुछ देखने को मिलेगा इंटरफेस, जहाँ पे आप अपना प्रोडक्ट लगाओगे। तो वहाँ पे आप सिंपली लिंक नहीं लगाओगे, आपको जैसे एक पूरी कंपैरिजन टेबल मिल जाएगी, विजिट्स मिल जाएंगी और डेमो, मतलब बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। तो ये वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, और यदि आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है चीज़ों को इंस्टॉल करने में, लगाने में, अकाउंट बनाने में, तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हो, हम आपकी पूरी मदद करेंगे और कमेंट का ज़रूर से ज़रूर रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। और तो ये वीडियो यहाँ ही तक की, और मिलते हैं एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।